मुझे लगता है ये सारी चीजे जब बनेगी और बनना शुरू होगी तो धर्मेंदर यादों को जबाब मिल जाएगा मुझे लगता है कि सदन में ही जबाब दे दिया था वित मंत्री जी ने जब उन्होंने ये सवाल सदन के अंदर कहा था कि पहले के जो सांसत थे उन्होंने कहा था कि रेलवे लाइन पास हो गई है तो उस पे पैसा ही नहीं आया तो भित मंत्री ने खुद सदन में कहा कि उस पे पैसा पास हो गया है तो सदन के अंदर ही उनको जबाब मिल गया था और आगे अब जब धरातल पे चीज़े होने लगी तो बाकी जबाब भी मिल जाएगा उन्हों प्रदान मंत्री जी का चुनाव था और उसमें पार्टी ने मुझे आदेश दिया कि आपको इस जगह लड़ना है तो मैं लड़ लिया लेकिन अब बाकी और लड़ने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है मेरे पास हर महीने एक फिल्म है और मैं कितना दिन तक उन लोगों को बैठा सकता हूँ तो मुझे लगता है कि मुझे मेरा काम ज़्यादा जरूरी है वो करना पड़ेगा मुझे लगता है कि राजनीती में देखे न कुछ गलत होता है न कुछ सही होता है अपना अपना नजरिया होता है तो जिस नजरिये से अखिलेश जी किसी भी चीज को देखते हैं यह उनका नजरिया है और योगी जी जिस चीज को अपने नजरिये से देखते हैं उनका नजरिया है तो मुझे लगता है कि पूरा प्रदेश ये जानता है, पूरा देश जानता है कि योगी जी ने किस तरह से उत्तर प्रदेश की छबी को सुधारा है, उत्तर प्रदेश में कितना काम किया है, उत्तर प्रदेश को कितना आगे लेके आए हैं, ये पूरा देश जानता है, इसक तो हमको समझना पड़ेगा अखिलेश यादव जी की राजनिती ही यही है कि वो समझते हैं कि वो हिंदूओं का खिलापत करके सनातन का खिलापत करके मुसल्मानों को खुष करके और राजनिती करेंगे और इसमें वो सफल भी है मुझे लगता है कि जिस चीज पे हमलावर वो रहते हैं उसका वो जो तत्त है वो निकाल लें कि कोई ऐसा अगर कुछ भी होता है तो एक साधारान आदमी के पिछे तो ऐसा नहीं होगा जब भी होगा कोई इनामी बदमास होगा या कोई ऐसा अपराधी होगा जिसके उपर सरकार को करवाई करने होगी तो सरकार करवाई करेंगे तो क्या योगी सरकार जाद देखके इनकाउंटर करती तो विकास दूवे का क्योंगी इनकाउंटर किया देश विदेश की ताजा खवर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले